Hello everyone, welcome to my channel Com Scholar. आज हम इस वीडियो लेक्चर में एक नए चैप्टर करने जा रहे हैं, that is valuation of brand assets. देखिए चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है एंड मैं कह सकता हूँ काफ़ी ईजी भी है ये, बिकॉज अगर आप बाकी चैप्टर से कंपेयर करोगे तो ये क्वेश्चन लेंथी भी नहीं होते, छोटे क्वेश्चन होते हैं। बट द थिंग इज़ कि आपको इसकी प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए, बेसिक्स हो जाए आपके फंडामेंटल जो है वो क्लियर होने चाहिए, राइट। तो देखिए ब्रांड अगर एसेट की बात करें, पहले हम इसके कुछ थियोरेटिकल एस्पेक्ट की बात करेंगे, what is all about brand assets. अगर ब्रांड की बात करें तो ब्रांड होता क्या, देखिए अगर हम देखिए जो फिलिप कॉटलर हैं जो कि मार्केटिंग एरिया में बहुत बड़े एक्सपर्टीज़ हैं, उन्होंने देखिए अपने ही लैंग्वेज में अपनी एक ब्रांड की जो है उन्होंने डेफिनेशन बताई है कि उन्होंने बताया कि देख a brand is a name, term, sign, symbol और डिज़ाइन और a combination of them intended to identify the goods of one seller or a group of seller or to differentiate them from those of competitors. देखिए सीधी सी बात है, अगर किसी कंपनी को अपना अ, नाम कमाना है, ठीक है, तो देखिए उसको अपना ब्रांड तो बनाना होगा मार्केट में। देखिए ब्रांड का देखिए फ़ायदा क्या होता है, देखिए जितने ज़्यादा ब्रांड की वैल्यू होगी, इसका मतलब लोगों को, लोगों के आगे उसकी जो है पॉपुलैरिटी काफ़ी अच्छी होगी। और जो आ, अगर आप मान लीजिए किसी कंपनी की कोई भी प्रोडक्ट परचेज करने जा रहे हो, सो आपको जो है उस प्रोडक्ट की जो क्वालिटी या क्वांटिटी जो भी कुछ है, आपकी उसकी अ, क्या चीज़ पसंद है क्या नहीं है, ताकि आप उस इसको ब्रांड के हिसाब से आप उसको डिफ्रेंशिएट कर पाओ, राइट। आगे तो क्या लिखा हुआ है, a brand identifier the seller और maker, it can be a name, trademark, logo और the symbol. Under the trademark law, a seller has the exclusive rights to use the brand name in perpe-, in perpetuity. Brands different from other intangible assets such as patents and copyrights which have expiry dates. मतलब क्या हुआ देखिए यहाँ पर, देखिए सीधी सी बात है, अगर आप कोई भी गुड्स परचेज करने जा रहे हो, जैसे आप देखिए आप शूज़ करने जा रहे हो, ठीक है, तो प्यूमा के हो गए, नाइकी के हो गए, ठीक है, तो आप इनके, इनकी क्वालिटी के जो शूज़ होते हैं वो आप इजीली इसको डिफ्रेंशिएट कर पाते हो, राइट। तो अगर जैसे कोई भी शॉपिंग करने जाते हो, मोबाइल फ़ोन करने जा रहे हो, एप्पल की देखिए अलग ब्रांड है, सैमसंग की अलग ब्रांड है, ठीक है, तो कुछ लोग तो सिर्फ ब्रांड का नाम देखते ही प्रोडक्ट, प्रोडक्ट जो परचेस करते हैं। तो इसका मतलब कि ब्रांड क्या है, एक अपना एक सेलर के लिए कह सकते हो या परचेजर के लिए कह सकते हो, एक इन्फ्लुएंसर फैक्टर है, लोग उससे इन्फ्लुएंस हो जाते हैं। अ, कई लोग तो ऐसे तो आंख बंद करके ही प्रोडक्ट लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, मोबाइल है, आईफोन है, दे दो आंख बंद करके, कोई दिक्कत नहीं है, सैमसंग है, दे दो आंख बंद, हमें कोई दिक्कत नहीं, हमें पूरा विश्वास है, राइट। तो ये क्या माना जाता है, ये एक तरह की ब्रांड यानी कि बोलते हैं रेपुटेशन बन जाती है, राइट। तो ये क्या आपकी कंपनी के लिए क्या बन जाती है, एक इंटेंजिबल एसेट होती है, यानी कंपनी ने खुद वो अर्न की है, राइट। तो इसलिए ये जो ब्रांड है that is basically different from the other intangible assets. Other intangible क्या क्या होगी, जैसे गुडविल होगी, पेटेंट हो गए, कॉपीराइट्स हो गए। अच्छा, पेटेंट और कॉपीराइट का तो फिर भी एक्सपायरी डेट्स होती हैं, लेकिन ब्रांड का तो होता नहीं है। भाई ब्रांड का मतलब क्या है, कंपनी। जब तक कंपनी चल रही है तब तक ब्रांड चल रहा है, राइट। अब अगर बात करें कि आइडेंटिफिकेशन ऑफ ब्रांड, यानी कि हम इसको मेनली चार फैक्टर में इनको पढ़ते हैं। What is all about the means how to identify brand. तो देखिए फर्स्ट है that is called past events. देखिए सीधी सी बात, तब तक कंपनी ने जितने भी बिजनेस ट्रांजेक्शन की होगी उसको प्रॉपर रिकॉर्ड भी करा होगा, ऑडिटिंग भी करा होगा, ठीक है। अ, अ, जब जो भी इसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं उसको जो है जब कोई इन्वेस्टर करता है तो वो देखता है कि कंपनी जो है अच्छे से काम कर रही नहीं कर रही, कंपनी अपने एसेट्स को कैसे यूटिलाइज कर रही है, राइट। तो कंपनी ने हिस्टोरिकल में यानी कि हिस्ट्री में जितने भी बिजनेस ट्रांजेक्शन की होगी उसके नाम पे उन्होंने अपनी यानी कि प्रॉफिट अच्छा कमा होगा तो कंपनी का ब्रांड बनेगा। यहाँ पर देखिए बात हो रही है कि किसी भी कंपनी की ब्रांड को हम आइडेंटिफाई कैसे करें। सीधी सी बात है, उसके ब्रांड कैसे बनती है, एक साल में तो बनती नहीं या दो साल में तो बनती नहीं। ब्रांड का बनता है कम से कम दस साल पंद्रह साल लगातार हर साल काम करो तब जाके कंपनी के ब्रांड बनता है, राइट। मैं सीधी सी बात है, अगर इंसान की बात है, भाई इंसान अपनी जो है रेपुटेशन इज्जत कब कमाता है, भाई जब वो लगातार अच्छा काम करता रहेगा तो उसकी जो है मार्केट में कह लो या जहाँ पर वो काम कर रहा है लोग उसको अच्छे से जानते हैं, फिर वो उसके अपना एक नाम बन जाता है। ऐसी कंपनी का भी है, अगर कंपनी की परफॉर्मेंस अच्छी होगी यानी कि पास्ट अगर इवेंट्स अगर उसके अच्छे होंगे तो उसके ब्रांड अच्छी होगी, right. Next one is that is called exclusive right. Exclusive right का मतलब यहाँ पर क्या है कि कंपनी जो है वो अपनी वैल्यूएबल जो ब्रांड्स हैं, राइट, वो उसको रजिस्टर करती है, रजिस्टर करती है। जैसे आपका ट्रेडमार्क लोग क्या कंपनी को बोलते हैं दैट कि कंपनी के पास पूरा एक्सक्लूसिव राइट है कि वो ब्रांड के नाम को वो, वो यूज़ कर सकती है, राइट। जैसे कई बार तो क्या होता है, मान लीजिए बहुत बड़ी कंपनी है, रेपुटेड है, वो बैंक से लोन लेने गई, कई बार तो क्या होता है कि बैंक उनको लोअर इंटरेस्ट रेट पे भी उनको तैयार होता है। क्यों? क्योंकि उनकी अपनी वैल्यू है, ब्रांड है, right. Third one is that is called purpose of brand. Means brand का क्या यूजफुल हो सकता है, क्या यूज होता होगा ब्रांड का। बस सीधी सी अगर कंपनी की रेपुटेशन अच्छी होगी तो कंपनी का सेल अच्छा होगा, सेल अच्छा हुआ तो कंपनी का प्रॉफिट अच्छा होगा, प्रॉफिट अच्छा हुआ तो शेयर होल्डर को क्या बनेगा, डिविडेंड मिलेगा, नहीं, राइट। तो ये तो होता है पर्पस ब्रांड का, ये तो और क्या है, सबसे बड़ा पर्पस तो ये है। देखिए हर कंपनी का मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है, is to maximise the shareholders wealth. और अगर मैं शेयर होल्डर को खुश कर दिया तो क्या दिक्कत है। Next one is intangible assets. Obviously it is a part of intangible assets, but it is different from other intangible assets such as trademark, copyright, goodwill and, and so on, right.
अब what are the objectives of corporate branding, यानी कि क्या ऑब्जेक्टिव होता है। First that is the creation of unique corporate identity. Obviously जब कंपनी की खुद भी एक खुद की एक रेपुटेशन बन जाती है तो उसकी अपनी एक यूनिक आइडेंटिटी बन जाती है। Then total quality management, total quality management में सेंस कंपनी की जो परफॉर्मेंस होती है, जो की लेवल जो डिसीजन होते हैं, जो टॉप लेवल मैनेजमेंट जो डिसीजन लेते हैं, वो कौन होते हैं? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हो गए, मैनेजर हो गए, ठीक है। तो उनकी भी परफॉर्मेंस से वो इफेक्ट आता है। मीन्स अगर वो अच्छा अच्छा काम करेंगे तो ओवरऑल उनकी लीडरशिप क्वालिटी भी अच्छी होगी, अच्छा वो काम करेंगे। Then customer preference, obviously brand का मतलब क्या होता है कि कंपनी की कंपनी की ब्रांड क्यों बनती है? जो कंपनी अपनी ब्रांड कहने का अपना नाम कब कमाएगा, वो कमाओगे? अगर कंपनी है तो बिजनेस कर रही है, बिजनेस चाहे वो कोई भी कर रही हो, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग सेंटर पे कर रही हो, चाहे वो सर्विस सेंटर पे कर रही हो, लेकिन वो सर्विस किसको दे रही है? कस्टमर को। गुड्स किसको सेल कर रही है? कस्टमर को। तो पहले उनको पता होना चाहिए कि कस्टमर की आज के टाइम में रिक्वायरमेंट क्या है, तो उनकी रिक्वायरमेंट को फुलफिल करना that is the first priority of every corporate branding. Then market standing mention means उनको जो है कंपनी को जो है आपस में मार्केट में मीन्स डिफरेंशिएट करना चाहिए। Then these are the objectives of brand accounting. देखिए वैसे देखिए ब्रांड देखिए दो टाइप की होती है, एक होती है कि परचेज, एक होती है सेल्फ जनरेटेड, राइट। और दोनों की जो अकाउंटिंग होती है और ज़रूरी भी है। बट जैसे गुडविल की हम ट्रीटमेंट करते हैं वैसे हम क्या करते हैं, ब्रांडिंग करते हैं। आपने गुडविल पढ़ा होगा ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में, बट आप जहाँ आपने पढ़ा था कि कंपनी को गुडविल रिक्वायरमेंट जरूरत क्या है। एक अपने हमने पढ़ा था अमलगमेशन में कहते चैप्टर में पढ़ा था आपने कि भाई कंपनी जो है एक कंपनी दूसरी कंपनी को टेक अप करती है तो कई बार एक्स्ट्रा पेमेंट जो है वो देना पड़ता है। तो जब वो उसको जो है वो लॉस कहाँ से सेटअप करना पड़ता है? गुडविल से, क्योंकि जिस कंपनी को आप खरीद रहे हो उसके उसकी मार्केट में वैल्यू है, तो आपको उसको जो उसको ज़्यादा पेमेंट देना पड़ रहा है, तो वो ज़्यादा पेमेंट क्यों दे रहे हो? In the form of goodwill. तो उसकी अकाउंटिंग भी तो करनी होगी यहाँ। तो देखिए इसके ऑब्जेक्टिव क्या है, first one that is the ascertainment of net worth, यानी कि फ्यूचर में उसकी कुछ इकोनॉमिक बेनिफिट्स मिलना। कंपनी को बेचना हो तो ज़्यादा पैसा मिलेगा। Second one is taking leverage benefits, जैसे मैंने आपको बताया था कि कंपनी को मान लीजिए बहुत सारा लोन की रिक्वायरमेंट है तो हर बैंक तैयार हो जाता है। कई बार तो बैंक आपस में लड़ते हैं कि भी हम जो है आपको बढ़िया लोन देंगे, बढ़िया से मतलब है लोअर इंटरेस्ट पे आपको जो है लोन देंगे। Third one that is ascertainment of future future profitability. Obviously अगर कंपनी का ब्रांड जितना वॉल्यूम अच्छा होगा तो कंपनी को उस टाइप से प्रॉफिट भी इफेक्ट आएगा। Then defence against potential predators.
देखिए इसमें क्या होता है कि जो भी ब्रांड जो होता है, अगर मान लीजिए कंपनी का नाम बहुत अच्छा है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है कि जो भी पोटेंशियल जो कस्टमर्स होते हैं, कई बार जो काफ़ी सारे कॉम्पिटिटर खड़े खड़े हो जाते हैं, तो उसके अगेंस्ट में डिफेंड करना आसान हो जाता है। Then last one that is called better accounting practices. That means company की ब्रांड अच्छी होगी तो कंपनी को अपने अपने अकाउंटिंग प्रैक्टिस को और परफॉर्म करने का मौका अच्छा मिलेगा, ठीक है। भाई सीधी सी बात है, कंपनी अच्छा काम करेगी तो हर कंपनी करती है, हम और अच्छा काम करेंगे। तो student this this is all about the that is the basics of branding. देखिए स्टूडेंट्स, अब हम इसके जो कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। देखिए चैप्टर बहुत ईजी है, आपको बहुत ध्यान से समझना है। पहला क्वेश्चन ध्यान से देखिए क्या लिखा हुआ है, from the following information determine the possible value of brand under the historical cost, replacement cost and the market price and the current cost model. देखिए क्लास हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, हम पढ़ने जा रहे हैं that is the valuation of brand value. यहाँ पर देखिए ना, हमेशा याद रखना स्टूडेंट्स, हम जो यहाँ पर ब्रांड वैल्यू की बात कर रहे हैं वो कौन से ब्रांड की बात कर रहे हैं, that is be self generated. देखिए सीधी सी बात है, वैसे देखिए ब्रांड की जो दो दो वैल्यू होती है, एक होती है परचेज, एक होती है सेल्फ जनरेटेड। देखो जब आप परचेज करोगे, यानी कि जब आप एक कंपनी दूसरी कंपनी को टेक ओवर कर रही है, तो जो गुडविल अमाउंट आएगा वो तो रिकॉर्ड हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो उसमें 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 कोई आ, आ, मुश्किल तो है नहीं। मैं जितने में खरीदा, एक्स्ट्रा पेमेंट जो आपने दिया वो गुडविल, राइट। तो उसमें देखिए असर्टेन करने की जो आपके है ही नहीं। बस सीधी सी बात है, मान लीजिए अगर आप नेट एसेट फॉलो कर रहे हो, राइट, मान लीजिए नेट नेट एसेट की वैल्यू है सपोज टेन करोड़, आप उस कंपनी को बारह करोड़ रुपए पे कर रहे हो, तो दो करोड़ जो एक्स्ट्रा पे करो वो क्या वो क्या लिया हो गया गुडविल, सॉरी गुडविल हो गया आपकी, ठीक है। लेकिन वो क्या है, आप आपने उसको टेक ओवर किया, टेक ओवर के टाइम उसको परचेज किया आपने, सेल्फ जनरेट नहीं किया, आपने उस कंपनी की क्या गुडविल को खरीदा है, राइट, आपने उसको परचेज किया, सेल्फ जनरेट नहीं किया। यहाँ पर बात हो रही है वैल्यूएशन ऑफ ब्रांड वैल्यू, कौन सी बात हो रही है यहाँ पर, सेल्फ जनरेटेड, राइट। तो देखिए यहाँ पर इसको निकाल लिए, देखिए चार तरीके हैं आपके जो मैंने अभी भी देखिए डिस्कस कर रहा हूँ। फर्स्ट वन है दैट इज कॉल्ड आपका है historical cost, replacement cost, market market model and the current model. देखिए पहले बात करते हैं किसकी, हिस्टोरिकल कॉस्ट की। देखिए हिस्टोरिकल कॉस्ट का मतलब यहाँ पर क्या होता है कि कंपनी ने अब तक जितना भी उसमें जो है पैसा खर्च किया, incurred all the cost, that means brand यहाँ पर क्या है, that means brand is basically determined at the cost incurred right, in like creation, maintenance हो गया आपका, then growth of your brand. मैं सीधी सी बात है, बहुत सारा जो है कंपनी जो है एडवर्टीज करती है अपने ब्रांड को इम्प्रूव करने के लिए मार्केट में और अच्छे से उसकी जो है वैल्यू बढ़े, राइट। तो हिस्टोरिकल कॉस्ट में क्या है, दैट मीन्स कंपनी ने अब तक उसमें जितना भी खर्चा किया हो, राइट, चाहे वो मेंटेनेंस में हो, चाहे वो ब्रांड की अब ब्रांड को अपग्रेड करने में हो, राइट, चाहे उसको क्रिएशन करने में हो, उसे ग्रोथ करने में हो, तो जो भी खर्चा हो उसको आपको ऐड कर दो, आपके हाथ में क्या जाएगा, that is called historical cost. Easy है। Next one is that is called replacement cost. Replacement cost का मतलब that means अगर मान लीजिए ए, एक आपने एक, एक खुद की कंपनी है, आप अपने ब्रांड को दूसरी कंपनी के ब्रांड से क्या करो रिप्लेस कर रहे हो, तो खुद की वैल्यू की गुड आपको ब्रांड तो निकालना पड़ेगा ना, तो वो क्या होगा आपकी replacement cost. Then market price, यानी कि मार्केट प्राइस का मतलब क्या है आपकी, जब आप उसको सेल करोगे, मार्केट मतलब मार्केट प्राइस का मतलब यहाँ पर क्या है, that means at the time of sale, यानी कि जब आप मान लीजिए अगर आज आपको कंपनी को किसी को बेचना हो तो आपकी ब्रांड वैल्यू क्या है, तो वो हम देखेंगे as per the market value. Then current cost मतलब यहाँ पर क्या है, करंट कॉस्ट मतलब मीन्स आज के टाइम पे, आज के टाइम पे उसकी वैल्यू क्या है, बेच नहीं रहे बस हम उसको ऐसे ऐसा असर्टिंग कर रहे हैं कि आज के टाइम में उसकी वैल्यू क्या होगी, राइट। तो हम देखिए निकालने जा रहे हैं क्या value of brand value in all these cases. क्या गिवन है देखिए आपको, brand development cost, brand marketing distribution cost, promotion cost. आपको प्रमोशन को ये तीन आपको गिवन है। कॉस्ट देखिए इनकर्ड हुआ फॉर द क्रिएशन, ये सब हुआ क्रिएशन के लिए खर्चा हुआ और ये रिक्रिएट के लिए खर्चा हुआ है, राइट। तो देखिए यहाँ पर आपको क्या निकालना है, क्या लिखा हुआ है, existing brand could be purchase rupee at, at rupees two, two thousand lakhs and could be sold for rupees one thousand eight hundred lakhs, right. यानी कि अगर आपको परचेज करना है, मतलब एक तरह से क्या बोल रहे हैं आपको रिप्लेसमेंट वाला बोल रहे हैं, परचेज करना हो तो उस केस में क्या करना होगा, देखिए यहाँ पर सोल्यूशन देखिए आप क्या कर रहे हैं कि, कि कहते हैं कैलकुलेशन ऑफ ब्रांड कर रहे हो आप, हिस्टोरिकल कॉस्ट में क्या कर रहे हो आप, आपने जितना भी खर्चा किया है यहाँ पर देखिए आपने खर्चा किया ये सब कॉस्ट इनकर्ड, राइट, ये लिखा हुआ है कॉस्ट विच वुड भी होगी, लेकिन अब तक कितनी हुई वो तो ये हुई है ना 800, 400 और 300, ये सब खर्चा हुआ है। किस किस में खर्चा हुआ है, डेवलपमेंट कॉस्ट में, डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट में, प्रमोशन करने में, तो ये सब क्या आपकी हिस्टोरिकल, तो उन सबको ऐड कर दो, कितना आ गया आपका 1500 lakhs historical cost. Then replacement cost, यानी कि जब आप किसी कंपनी को रिप्लेस कर रहे हो, यानी कि ये लिखा है to recreate the existing brand, तो ये सबको ऐड कर दो, 1200, 500 और 400 आपके पास क्या आ जाएगी रिप्लेसमेंट कॉस्ट, ईजी है। मार्केट प्राइस मॉडल देखिए कैसे निकालना है, देखिए मार्केट प्राइस का मतलब है current market price, current market price की बात हो रही है नंबर, ठीक है ना। तो देखिए करंट मार्केट प्राइस नंबर क्या है आपका, that means sorry market price कैसे निकालोगे, at the at the time of sale, तो सेल वैल्यू क्या है आपकी अठारह सौ रुपये, अट्ठारह सौ रुपये हो गया आपका, राइट। फिर देन लास्ट आपसे क्या पूछ रहा है, that is the current cost model. Current cost model क्या कहते हैं, दैट मीन्स जब आप किसी कंपनी को इधर से क्या कहते हो आज की वैल्यू क्या होगी, तो वो सीधी सीधी गिवन है existing brand could be purchase at rupees two thousand, could be purchase, यानी कि आपकी आज की वैल्यू देखिए, यानी कि आज अगर आप अपनी कंपनी को बेचोगे तो आपकी ब्रांड वैल्यू कितनी निकल आती है, टू थाउजेंड लाख रुपीज़। अभी बेच नहीं रहे लेकिन बेचने जाओगे सपोज तो आज की करंट मार्केट प्राइस आपकी कितनी चल रही है, टू थाउजेंड, राइट। देन आगे बढ़ते हैं, question number two, Bhanwar limited gives the following estimates of cash flows relating to the brand on this date. आपको कैश फ्लोज गिवन है ये सब three thousand, four thousand, five thousand, six thousand and four thousand. लिखा हुआ है कि अगर आप ब्रांड को की जो बेचोगे यानी कि उसकी रेजिडुअल वैल्यू गिवन है, सेलेबल वैल्यू गिवन है at the end of two thousand twenty two twenty three, यानी कि लास्ट ईयर की बात हो रही है, तो कितने में बिकेगी वो, वन थाउजेंड लैक्स में। आपने ब्रांड को परचेज किया था तो उसकी वैल्यू कितनी थी, नाइन थाउजेंड लैक्स थी। उसकी यूजफुल लाइफ कितनी है, पाँच साल। Weighted average cost of capital कितनी है, बारह परसेंट। प्रेजेंट वैल्यू आपको गिवन है। देखिए स्टूडेंट्स आपके लिए थोड़ा नया कंसेप्ट ध्यान से समझना क्लास आपको। देखिए ये जो कंसेप्ट है आपका क्या है, पहले आपको समझना पड़ेगा ये क्या लिखा हुआ है, वेटेड एवरेज ट्वेल्व परसेंट। पहले एक बार क्वेश्चन ध्यान समझिए क्या लिखा हुआ है। देखिए कंपनी ने क्या कर रखा है, एक ब्रांड को परचेज किया है, यानी किसी कंपनी को परचेज किया था तो उसकी जो कॉस्ट आई थी कितनी थी, नाइन थाउजेंड लैक्स आई थी। और जब इसी को बेचोगे, पाँच साल बाद बेचोगे तो उसकी वैल्यू कितनी निकालेगी, वन थाउजेंड लैक्स, कम हो जाएगी। आपने इसको यूज़ किया पाँच साल तक, हर साल आपको इसमें जो बारह परसेंट जो है खर्चा करना पड़ रहा है, तो बारह परसेंट आप इसमें क्या करोगे, खर्चा कर रहे हो, तो बारह परसेंट एक्सपेक्ट भी करोगे कि वो जनरेट करके दे, राइट। तो अब ये बता रहे हैं कि आपको निकालना है कि इसकी वैल्यू, ब्रांड की वैल्यू क्या होगी, वो निकालना है आपको, राइट। देखिए स्टूडेंट्स आपके लिए थोड़ा नया कंसेप्ट है, आपको एक गिवन है that is the PVF, आपको गिवन है present value factor at the rate twelve percent. इसका मतलब क्या है, देखिए क्या मतलब है, आपने आज कितना इन्वेस्ट किया, नाइन थाउजेंड, आपको हर साल कैश जनरेट ये हो रहा है, ये हर साल आपको कैश जनरेट हो रहा है। ये कब होगा आपको, फ्यूचर में होने वाला। आपने देखिए कब खरीदा ये, फर्स्ट अप्रैल 2018 को खरीदा, और हर साल आपको इतना रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, होगा आपका ऐसा होगा, तो फिर इस केस में क्या होगा आपका, दैट मीन्स आपकी ये फ्यूचर वैल्यू गिवन है, आपको क्या गिवन है, फ्यूचर वैल्यू गिवन है, तो फ्यूचर वैल्यू को आपको प्रेजेंट वैल्यू में आपको निकालना होगा। दैट मीन्स इन सब की आज की वैल्यू क्या होगी। देखिए सीधी सी बात है, अगर मान लीजिए आज आपने कहीं पर वन थाउजेंड रुपीज़ इन्वेस्ट किए हैं, एक साल बाद मान लीजिए दस परसेंट के हिसाब से उसकी वैल्यू बढ़ेगी, तो आपकी वैल्यू कितनी होगी, वन थाउजेंड। क्वेश्चन में क्या है, आपको ये गिवन है और आपको ये निकालना है।
ठीक है, वैसे देखिए इसकी वैल्यू कितनी है, हंड्रेड एंड टेन परसेंट है। आपने हंड्रेड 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 परसेंट वैल्यू निकाली तो वन थाउजेंड आ गया आपके पास। लेकिन इस केस में क्या है, आपको बोल रहे हैं कि देखिए एक साल बाद तीन हज़ार मिलेंगे, दो साल बाद चार हज़ार, इतने पाँच हज़ार, फिर छः हज़ार, फिर चार हज़ार। आपको इन सबकी क्या निकालनी है, प्रेजेंट वैल्यू निकालनी है। अब इस केस में क्या है, आपको प्रेजेंट वैल्यू के लिए आपको एक अलग से टेबल गिवन है, यानी कि अगर मान लीजिए आपने ब्रांड खरीदा नाइन थाउजेंड में, आपका एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न कितना है, बारह परसेंट बारह परसेंट है। कितना है, बारह परसेंट। तो क्या बारह परसेंट से आपको पैसा मिल, के हिसाब से आपको पैसा मिल रहा है नहीं मिल रहा है वो चेक कर रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, इसकी प्रेजेंट वैल्यू से मल्टीप्लाई कर देंगे। देखिए सीधी सी बात है, अगर आप ये वैल्यू अगर आपको निकालनी है, सॉरी ये वैल्यू आपको गिवन है और ये निकालनी है, तो जो ये आपकी कौन सी वैल्यू है, ये आपकी कौन सी गिवन है, फ्यूचर। ये कौन सी वैल्यू है आपकी, पास्ट वाली। तो सीधी सी बात है पास्ट वैल्यू वैल्यू जो होगी वो कम होगी ना, तो इसलिए क्या करेंगे हम इन सबको, यानी कि थ्री थाउजेंड मल्टीप्लाई में eight nine three, four thousand multiply by seven nine seven, five thousand multiply by seven one two, इन सबसे मल्टीप्लाई करेंगे तो वैल्यू कम हो जाएगी। तो वैल्यू कम होगा मतलब क्या है, यहाँ पर क्या है आपका मतलब आपकी आज की वैल्यू निकल आएगी। ठीक है, देखें इसमें आप सॉल्यूशन देखिए इसका। देखिए अगर आपको जो है यहाँ पर ध्यान से देखिए स्टूडेंट्स, अगर आपको प्रेजेंट वैल्यू फ्यूचर वैल्यू आपको ये सब अच्छे समझना है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका आपको लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से देखना, मैंने वहाँ पर अच्छे से आपको समझाया हुआ है। देखिए आपको क्या गिवन है, देखिए आपको ईयर गिवन है और आपको कैश इनफ्लो गिवन है कि हर साल आपको इतना कैश मिलेगा। ठीक है, अच्छा ये क्या गिवन है, आप ध्यान से देखिए, आपने लगाए कितने थे, नौ हज़ार रुपये लगाए थे, आपको हर साल इतना कैश जनरेट हो रहा है और पाँच साल बाद आपकी इतनी वन थाउजेंड और मिलेंगे at the time of sale. ये आपको गिवन है फ्यूचर प्रेजेंट वैल्यू फ्यूचर। मैंने क्या करा, three thousand multiply by this, तो आपकी वैल्यू आ गई, सेम मैं सबको मल्टीप्लाई करके आ गया, तो प्रेजेंट वैल्यू आपकी कितने निकल आई, this one, that means sixteen thousand seventy eight lakhs, right. आप ध्यान से देखिए आपने लगाया कितना था, नाइन थाउजेंड, ये आपकी कॉस्ट है, आपको जनरेट कितना हुआ, इन सबको ऐड करिए कि three thousand plus seven thousand plus twelve thousand eighteen thousand, eighteen thousand plus five, that is the twenty three thousand. Twenty three thousand आपको मिला है ये कैश इनफ्लो, लेकिन ये फ्यूचर में होने वाला है। आपने जब इसको आज के आज के रेट के हिसाब से जब कन्वर्ट करके आपको इसको फ्यूचर वैल्यू लिखा है तो आपकी एक्चुअल वैल्यू कितनी निकल आई है, that means sixteen thousand seventy eight, right. अब आपने देखिए इसको खर्च खरीदा कितने में था, नाइन थाउजेंड में, और इसकी वैल्यू कितने बनाई है, सिक्स थाउजेंड सेवेंटी एट में, तो इसका मतलब आपने इसको कम पे खरीदा, तो आप ऐसे डिसीजन ले सकते हो, राइट।
Then come to the third point, from the following information ascertain the value of brand value under potential earning model. ये आपको देखिए नया मॉडल आएगा आपका पोटेंशियल अर्निंग मॉडल। देखिए पोटेंशियल अर्निंग मॉडल में क्या है आपका, बस सिंपल आपको क्या करना है, आपको बस वहाँ पर आइडेंटिफाई करना है कि ब्रांड से रिलेटेड आपकी कौन सी इनकम अराइज हो रही है, दैट्स इट. इसलिए इसका नाम है that is the potential earning model. देखिए इन्फॉर्मेशन क्या गिवन है आपको, आपको गिवन है profit after tax eight thousand lakhs, intangible assets की वैल्यू गिवन है, इंटेंजिबल, अच्छा इंटेंजिबल गिवन है लेकिन वो अदर देन ब्रांड है, यानी कि ब्रांड की वैल्यू कोई गिवन नहीं है। आगे लिखा हुआ है एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न प्रॉपर्टी जो है कितना मिलेगा आपको, सोलह परसेंट के हिसाब से मिलेगा आपको। नॉर्मल स्प्रेड कितना है, एटीन परसेंट है। नॉर्मल स्प्रेड स्प्रेड का, स्प्रेड का मतलब यहाँ पर क्या है, दैट मीन्स दी यहाँ पर क्या है, देखिए कोई भी अगर ज़मीन की वैल्यू या प्रॉपर्टी वैल्यू बढ़ती है, ठीक है, तो उस पर एक्सपेक्टेड कितना सोलह परसेंट है, लेकिन चार परसेंट का आप गैप लेके चल रहे हो कि हो सकता है बीस परसेंट भी हो जाए, ठीक है, तो एक तरह से आप तो सोलह परसेंट से श्योर हो, चार परसेंट और मिल सकता है एक तरह से आपको, तो आप बेसिकली आप बीस परसेंट लेके चलोगे। आगे लिखा हुआ है calculate the capitalise factor of intangible is twenty five percent, tax rate आपको इतना गिवन है। देखिए ये क्या गिवन है आपको, कैपिटलाइज फैक्टर क्या है आपका, दैट मीन्स इतने रेट से आप कमा रहे हो, किस पे कमा रहे हो, इंटेंजिबल, कौन से इंटेंजिबल, ब्रांड पे, यानी हर साल आपकी इतनी ग्रोथ हो रही है और उस पर आप सरकार को टैक्स कितना दे रहे हो, हर साल अपनी कमाई पे तीस परसेंट टैक्स दे रहे हो, राइट। सोल्यूशन देखिए आप इस पर, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखिए कितना है, एट थाउजेंड गिवन है बिफोर टैक्स, तीस परसेंट टैक्स निकाल दिया, आपकी वैल्यू कितनी आएगी, फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। इसके बाद देखिए आपको देखिए ध्यान से कि मैंने आपको बोला है, हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर पोटेंशियल अर्निंग मॉडल। इसका मतलब क्या है, आपको बेसिकली फोकस करना है किस पे, किस पे, ओनली इन ब्रांड पे। आप ब्रांड की वैल्यूएशन करने जा रहे हो तो आपको पता होना चाहिए कि आप उस ब्रांड पे कितना अर्न कर रहे हो। देखिए देखिए आपको ब्रांड की वैल्यू नहीं निकालनी है तो आप देखो कि आप बेसिकली कितना कमा रहे हो। भाई जितने आपका बिजनेस ऑपरेशन जो कमा रहे हो वो तो मिल ही रहा है आपको, लेकिन अगर आप उससे ज़्यादा कमा रहे हो, बिजनेस ऑपरेशन आपको मेनली ज़रूरत से ज़्यादा जो मिल रहा है वो क्या आपकी ब्रांड, ब्रांड वैल्यू वही निकालना चाह रहे हैं कि एक्चुअली में आपकी अर्निंग के हिसाब से जो आप कमा रहे हो, जो एक्स्ट्रा जो कमा रहे हो that is the brand, because of the brand. तो जो एक्स्ट्रा निकाल रहे हो हम उसके बेसिस पे हम क्या निकालेंगे, ब्रांड की वैल्यू करेंगे। तो देखिए आपको एक है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स गिवन है आपको, हमने निकाल लिया five thousand six hundred. Profit for the intangible, देखिए ये जो प्रॉफिट था ये किसमें था, ये छप्पन सौ में, इसमें सब इंक्लूड है, टेंजिबल हो गया, इंटेंजिबल हो गया। अब हमें निकालना है कौन सा इंटेंजिबल, लेकिन कौन सा ब्रांड वाला। तो हम क्या करें पहले छप्पन सौ में क्या करेंगे, यानी फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड में सबसे पहले हम क्या करें, टेंजिबल गुड्स की जितनी भी अर्निंग है वो माइनस करेंगे क्योंकि वो ब्रांड से रिलेटेड नहीं है, तो मैं वो निकाल लिया। बीस परसेंट का शायद देखिए वो इसी पे आया, सोलह प्लस चार परसेंट।
तो अब आपके पास प्रॉफिट कितना बचा, ये किसके लिए बचा, only for the intangible assets. अब इंटेंजिबल एसेट्स बहुत सारे होते हैं, copyright, patent, trademark, goodwill, brand, ये सब है। तो अब क्या करना है आपको, सोलह सौ में आपको क्या करना है बेसिकली इस सबको पहले कैपिटलाइज कर लो। भाई सीधी बात तो कैपिटल देखकर लिखा मैंने, आपका इंटेंजिबल जितने भी उस पर आप कितना कमा रहे हो, पच्चीस परसेंट कमा रहे हो। तो आपने इसको कैपिटलाइज करा तो वैल्यू कितना है, सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड। अब आपको क्या देखिए यहाँ पर क्या गिवन है, आपको गिवन है ये वैल्यू, आपको गिवन है identifiable intangible assets other than brand, ये गिवन है आपको वन थाउजेंड, तो वो भी लेस कर दो अब इसमें से। तो अब बच्चा कुछ जो भी वैल्यू बची वो क्या भाई ब्रांड की बची, उसको हमने क्या कर दिया, कैपिटलाइज कर दिया, तो वैल्यू कितनी आ गई five thousand four hundred. That's it. Now moving to next question. From the following information determine the possible value of brand as per potential earning method. Same आ गया, आपको प्रॉफिट बिफोर टैक्स गिवन है, इनकम टैक्स गिवन है, आफ्टर टैक्स भी गिवन है, टेंजिबल फिक्स की वैल्यू गिवन है आपको, identifiable intangible assets other than brand given आपको, weighted average cost of capital given आपको, फिर एक्सपेक्टेड प्लस स्प्रेड भी गिवन आपको, then appropriate capitalised on intangible ये गिवन आपको। तो बस इसमें वो कुछ नहीं करना भाई, पहले प्रॉफिट बिफोर टैक्स ले लिया, इनकम टैक्स निकाल लिया, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आ गया। इसमें इस प्रॉफिट में सब कुछ है आपका, मीन्स जितना भी प्रॉफिट जितना भी कमाया है, चाहे वो किसी भी सोर्स से कमाया सब आएगा। तो हम क्या करेंगे, पहले टेंजिबल एसेट से जो कमाया वो निकाल लेंगे, फिर जो, जो आपकी इनकम आई है कहाँ से, इंटेंजिबल एसेट से अदर देन से वो निकालो। तो बच्चे बच्ची कम बच्ची जो कमाई होगी लेफ्ट ओवर जो ब-, कमाई बची है वो किसकी बची है, ब्रांड की, तो वहाँ से आपकी ब्रांड वैल्यू आराम से निकल आएगी। तो देखिए प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कितना, five thousand, return on tangible assets निकाल लिया वो माइनस कर दिया, कितना आ गया one thousand. Normal return on intangible assets other than brand निकाल लिया कितना, सेवन फिफ्टी। कैसा आया देखिए यहाँ पर क्या गिवन था आपको, अप्रोप्रिएट आपको कितना पच्चीस परसेंट है, तो कोई दिक्कत नहीं, आराम से निकल आएगा। तो अ, बस अब आपकी अर्निंग कितनी बची, जो बच्चे कुछ अर्निंग कौन सी बची, ब्रांड अर्निंग, उसको डिवाइड करते हैं हमने पॉइंट टू फाइव से, आपकी वैल्यू कितना आएगी वन थाउजेंड ओनली। ये कौन सी वैल्यू आपकी, only from value, uh, brand. Now coming to the next, that is question number five. Again आपको डिटरमाइन करना है, अ, अंडर पोटेंशियल मॉडल। यहाँ पर क्या गिवन था कि ध्यान से देखिए क्वेश्चन को, ब्रांड की वैल्यू यानी कि यूनिट्स के अकॉर्डिंग आपकी कितना कमा रहे हैं, बीस लाख रुपए आपके पास इतने एक्स्ट्रा हैं एक तरह से। यूनिट ब्रांड प्राइस आपको गिवन है five thousand, unit brand cost given है आपको two thousand, research and development cost पे इतना खर्चा हो रहा है, मार्केटिंग डिस्ट्रीब्यूशन इतना खर्चा हो रहा है, अप्रोप्रिएट दी कैपिटल आपको गिवन है इतना, टैक्स रेट इतना आपको इतना है। तो देखिए सॉल्यूशन बहुत ईजी है। देखिए यहाँ पर पहले देखिए ब्रांड की वैल्यू निकालनी है आपको, सिर्फ और सिर्फ ब्रांड की वैल्यू कैसे निकालोगे? ये जो आपको गिवन है बीस लाख है आपको ये गिवन है, इसमें से हम सारे खर्चे को माइनस करेंगे तो देखिए साठ कितना आ गया, five thousand less two thousand. यहाँ पर देखिए इन दोनों को लेस कर दिया, ब्रांड की प्राइस और जो कॉस्ट है उन सबको हमने क्या कर दिया, इन सब के डिफरेंस को हमने मल्टीप्लाई कर दिया। तो आपके पास कितने की, हमको क्या निकालना है, ब्रांड की क्या निकालना है, अर्निंग, अर्निंग के साथ देखेंगे ना, तो जितने भी ये आपकी क्या रेवेन्यू है, इसमें से खर्चा निकाल लो तो क्या बचा आपके पास, प्रॉफिट। तो वही करा है मैंने, यहाँ पर सब माइनस कर दिया, आपके पास कितना बचा fifty six thousand, tax rate कितना हुआ सिक्सटीन थाउजेंड एट हंड्रेड, तो बचा कितना आपका brand revenue after tax thirteen thousand two hundred divide by the capitalisation rate, आपके पास क्या आ गया, valuation of brand value, right. I believe class आपको समझ आ रहा होगा। Then question number six, GG limited gives the following estimates of the profit given आपको। टोटल प्रॉफिट आपको गिवन है इतना इतना, हर साल इतना तक कमा रहे हैं। प्रॉफिट एंटरप्राइज विदाउट ब्रांड आपको ये गिवन है, ये गिवन आपको टोटल प्रॉफिट, ये गिवन आपको profit without brand, without brand यानी कि अगर विद ब्रांड है तो फाइव थाउजेंड, विदाउट ब्रांड तो आपकी एक्चुअल फिगर ही आती है। यूजफुल लाइफ कितने ब्रांड की five years, weighted average cost of capital given आपको फिफ्टीन परसेंट। तो देखिए ये भी इजी आपको, टोटल प्रॉफिट इतना हो गया, विदाउट ब्रांड इतना आ गया, तो ये माइनस कर दो, तो विद ब्रांड आपकी वैल्यू कितना आएगी thirty eight thousand, sorry thirty eight hundred, forty five hundred, five thousand, five thousand, three hundred, three thousand. अब इनकी पी वी एफ कितनी है, ये वैल्यू की मैंने सबको मल्टीप्लाई कर दिया, दिस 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 सबको मल्टीप्लाई कर दिया, तो आपकी प्रेजेंट वैल्यू आ गई, कितना आ गई आपकी value, that is fourteen thousand three hundred and forty nine. That's it, easy है देखिए क्लास आपका। With this we have finished the chapter that is the brand value, and आप उसको देख के अच्छे से प्रैक्टिस करिए और जो आपकी जो भी क्वेरी हो आप अपने कमेंट बॉक्स में डाल सकते हो। Thank you.